सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे बाज़ार के बारे में, यानी कि निफ्टी फिफ्टी के बारे में। अगर हम आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो बहुत ही हेल्दी हमें करेक्शन देखने को मिला, लगभग डेढ़ परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट, लगभग तीन सौ सवा तीन सौ पॉइंट की गिरावट। गिरावट के पीछे का रीज़न की बात करें तो ऑलरेडी मैंने पहले वीडियो में इस चीज़ को डिस्कस कर चुका हूँ कि दो मेन रीज़न है, यानी कि दो स्टॉक गिरने के चलते आज के दिन हमारे बाजार में इतने बड़े करेक्शन देखने को मिला। एक है दोस्तों एच डी एफ सी बैंक और दूसरा रिलायंस इंडस्ट्री। तो बाद में ऐसा लगा था कि कुछ और भी कॉन्क्रीट रीज़न शायद से बाजार क्लोज होने के बाद हमारे सामने आ सकता है, बट ऐसा रीज़न हमारे सामने अभी तक तो है नहीं। यानी कि आप ये मान सकते हो जो बाजार में आज के दिन प्रेशर देखने को मिला, इतने बड़े गिरावट देखने को मिला, उसके पीछे का एकदम कॉन्क्रीट रीज़न आप चाहो तो इन दोनों स्टॉक को ही कंसिडर करके चल सकते हो। तो ये तो हो गए दोस्तों बाजार की गिरावट के पीछे का रीज़न। अब चलते हैं हम तीन इंपॉर्टेंट स्टॉक के ऊपर या फिर तीन इंपॉर्टेंट कंपनी के ऊपर, जिन तीन स्टॉक में इनकी इन कंपनी के नंबर निकल के आ चुके हो। तीनों कंपनी के नंबर दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये तीनों स्टॉक काफ़ी टाइम से एक बहुत ही लंबे कंसोलिडेशन में है। तो कैसे रहे कंपनी के नंबर, उसी के साथ साथ किसी के पास अगर ये स्टॉक है तो उनको क्या करना चाहिए, क्या स्टॉक टॉप लेवल से बहुत अच्छे खासा डाउन है तो क्या उनको इस नंबर को देख के एवरेज करना चाहिए। उसी के साथ साथ कि कल के दिन स्टॉक में किस प्रकार के रिएक्शन हो सकता है, क्योंकि तीनों के जो नंबर आए दोस्तों, तीनों कम स्टॉक के नंबर या कंपनी के नंबर बाजार क्लोज होने के बाद है, यानी कि जो भी नंबर के प्रति रिएक्शन रहेगा वो हमें कल के दिन ही देखने को मिलेगा। उसमें से सबसे पहले बात करें tanla platform. सो अगर हम तानला की बात करें तो आज के दिन चार परसेंट के आसपास की गिरावट। तो जैसे मैंने कहा कि ये जो गिरावट है इसे बाजार में गिरावट के चलते इन स्टॉक में गिरावट हुआ, यानी कि अगर आप इस पूरे दिन की परफॉर्मेंस को देखोगे तो जैसे बाजार गिरा तो ये स्टॉक भी ऐसे ही उसी तरफा गिरा है। बट जैसे मैंने कहा किस कंपनी के नंबर बाजार क्लोज होने के बाद है, यानी कि जो गिरावट आपको देखने को मिला इस गिरावट के साथ मतलब नंबर के साथ इस गिरावट का कोई भी कनेक्शन नहीं है, यानी कि जो आपको एक्चुअल में नंबर के आपको रिएक्शन देखने को मिलेगा वो कल के दिन देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी के जो नंबर है बाजार क्लोज होने के बाद आया है। तो देखते हैं सबसे पहले कंपनी के नंबर कैसे है, उसके बाद हमें थोड़ा बहुत इंडिकेशन मिल जाएगा कि कल के दिन स्टॉक में इस नंबर को बाजार किस प्रकार के रिएक्शन दिखा सकते हैं। बट उससे पहले एक छोटा सा अपडेट इनके शेयर होल्डर के लिए। सो, सबसे पहले tanla platform की बात करें तो उसने दोस्तों कंपनी ने result के साथ साथ छः रुपये के डिविडेंड डिक्लेयर किया, जो कि इंटरिम डिविडेंड है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, कुछ ही दिनों के अंदर आपके अकाउंट में वो क्रेडिट हो जाएंगे। अब चलते हैं हम कंपनी के नंबर के ऊपर। सो कंपनी के नाम आप देख पाएंगे tanla platform. तो हम इस नंबर को यानी कि इस result को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि समझने में और देखने में हमें और भी ज़्यादा ईजी लगे। तो हम आ चुके हैं कंपनी के कंसोलिडेट नंबर के ऊपर, जिन नंबर पे कंपनी के जितनी भी टोटल इनकम है वो हमारे सामने आ जाएगा। तो एक बार सीक्वेंस की बात करें तो दिसंबर, सितंबर, दिसंबर, तो सीक्वेंस एकदम ओके ओके। अब चलते हम कंपनी के टोटल इनकम के ऊपर। तो टोटल इनकम की बात करें तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मिलियंस में रहेगा, मिलियंस एंड रुपीज़ में।
तो एक लाख सेवन सिक्सटी थ्री करोड़, पिछले क्वार्टर में one lakh one thousand five hundred crore और एक साल पहले eighty seven thousand five hundred crore रफली बात करें तो। तो ईयरली इनकम अच्छे है बट क्वार्टरली स्लाइड से डाउन है। उसी के बाद अगर टोटल एक्सपेंस की बात करें तो eighty three thousand four hundred eighty four rupees, पिछले क्वार्टर में eighty three thousand six twenty one crore और एक साल पहले सेवेंटी थ्री थाउजेंड। तो इनका माइनस एक्सपेंस आ जाता है प्रॉफिट विदाउट एडजस्टमेंट वाले प्रॉफिट, जो कि आप देख सकते हो seventeen thousand two seventy eight, पिछले क्वार्टर में seventeen thousand eight seventy two और एक साल पहले नियर बाई fourteen thousand five hundred के आसपास। सो 14,500 के प्रॉफिट विदाउट एडजस्टमेंट वाले प्रॉफिट जो कि इंक्रीज होकर लगभग seventeen thousand two seventy eight crore के आसपास और थ्री मंथ पहले जो कंपनी के प्रॉफिट थे seventeen thousand eight seventy two जो कि थोड़ा सा डिक्रीज होकर 17,300 के आसपास। तो ईयरली कंपनी का ओपीएम अच्छा है बट क्वार्टरली स्लाइड सा डाउन है। इसके बाद बहुत सारे टैक्सेस देखने को मिल जाएगा। सारी चीज़ों को कट करने के बाद जो कंपनी के एक्चुअल नेट प्रॉफिट है और वो प्रॉफिट है दोस्तों 14,013 करोड़, पिछले क्वार्टर में 14,254 करोड़ और एक साल पहले 11,650 करोड़ के आसपास। तो 11,600 के इनकम इंक्रीज होकर 14,000 और 14,254 के इनकम थोड़ा डाउन होके 14,000। तो ईयरली कंपनी की नेट प्रॉफिट अच्छे है बट क्वार्टरली स्लाइड सा डाउन है। और सेम उसी के रिफ्लेक्ट आपको कंपनी के ईपीएस में देखने को मिल जाएगा 10.42, पिछले क्वार्टर में 10.60 और एक साल पहले 8.58। तो ईयरली अच्छे है बट क्वार्टरली स्लाइड सा जंप है। सो कैसे रहे tanla platform के नंबर। सो tanla platform की बात करें तो ईयरली बेसिस कंपनी के नंबर अच्छे हैं, जो कि अच्छे तो होना ही चाहिए ना, तो स्टॉक में कल के दिन तो बहुत अच्छे खासे गिरावट हो सकता था। बट क्वार्टरली बात करें तो स्लाइड सा जंप है, मतलब स्लाइड से गिरावट है इनकम से लेके कंपनी के प्रॉफिट तक। तो नंबर एकदम ओके ओके, बहुत ही म्यूटेड कंपनी के नंबर है। तो देखते हैं कल के दिन बाजार इस नंबर को किस प्रकार की रिएक्शन दिखाता है, क्योंकि अगर हम स्टॉक के परफॉर्मेंस की बात करें तो स्टॉक ने पिछले एक साल में निचले स्तर से एक बहुत अच्छे खासे कमबैक किया था। लगातार कंपनी के दो क्वार्टर बहुत ही कमाल किया थे, फिर तेरह सौ साढ़े तेरह सौ के आसपास स्टॉक गए थे और फिर एक अच्छे गिरावट में स्टॉक है। अभी स्टॉक एटलीस्ट जो 1100 या 1000 के लेवल है उसके ऊपर स्टॉक अपने आप को सस्टेन कर रहे हैं। तो क्या यहाँ से इस नंबर को बाजार क्या अप्रिशिएट करेगा? क्या बाजार इस स्टॉक से कम उम्मीद कर रहे थे? अगर कम उम्मीद कर रहे थे उसके हिसाब से अगर नंबर दिखाया होगा तो शायद इस नंबर को चीयर किया जा सकता है। अगर बाजार थोड़ा सा और ज़्यादा उम्मीद कर रहे थे और ये नंबर अगर बाजार को अच्छे ना लगे तो शायद से कल के दिन स्टॉक में एक अच्छे खासे करेक्शन भी हो सकता है। तो अच्छी कंपनी है बट कंसिस्टेंसी स्टॉक में नहीं है। तो देखते कल के दिन tanla platform को बाजार किस प्रकार के रिएक्शन दिखाते हैं।
देन दूसरे कंपनी की बात करें तो सोना कॉमस्टार, तो सेम सोना कॉमस्टार के भी दोस्तों नंबर निकल गया है। और इसकी भी बात करें दोस्तों, ये जो गिरावट है दो सौ दो परसेंट की, तो इसके नंबर के साथ इस गिरावट का भी कोई कनेक्शन नहीं, क्योंकि जो नंबर कंपनी का है वो भी बाजार क्लोज होने के बाद है, यानी कि नंबर के प्रति जो भी बाजार की रिएक्शन रहेगा, गिरावट हो या तेजी हो, वो आपको कल के दिन ही देखने को मिलेगा। लेकिन एक बार देख लेते हैं वो नंबर किस टाइप के आए। और डायरेक्टली कंपनी के नंबर के ऊपर जाने से पहले इस कंपनी के मैनेजमेंट ने भी दोस्तों अपने शेयर होल्डर के लिए एक रुपये थर्टी फिफ्टी थ्री पैसे का डिविडेंड डिक्लेयर किया, जो कि ये भी इंटरिम डिविडेंड है, तो ये भी डायरेक्टली आपका अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। अब चलते हैं हम कंपनी के नंबर के ऊपर। तो हम आ चुके हैं कंपनी के कंसोलिडेट नंबर के ऊपर, जिनमें कंपनी के सारे इनकम आ जाएंगे। तो एक बार सीक्वेंस की बात करें तो दिसंबर, सितंबर, दिसंबर, तो सीक्वेंस एकदम ओके ओके। अब चलते हैं हम कंपनी के इनकम के ऊपर। तो इनकम की बात करें टोटल इनकम तो सेवन थाउजेंड एट फिफ्टीन, पिछले क्वार्टर में सेवन थाउजेंड नाइन सिक्सटी नाइन, एक साल पहले six thousand eight eighty two. So yearly income अच्छे है बट क्वार्टरली स्लाइड से डाउन है। उसी के साथ साथ अगर हम एक्सपेंस की बात करें, टोटल एक्सपेंस six thousand one twenty five, पिछले क्वार्टर में सिक्स थाउजेंड टू सिक्सटी एट, एक साल पहले फाइव थाउजेंड फाइव जीरो एट। तो एक्सपेंस भी हमें उसी रेंज में देखने को मिला जिस रेंज में हमें कंपनी की इनकम देखने को मिला। सो इनकम माइनस एक्सपेंस आ जाते हैं प्रॉफिट, कौन सी प्रॉफिट, विदाउट एडजस्टमेंट वाली प्रॉफिट, जिसे हम ओपीएम भी बोलते हैं, यानी कि कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट। सो अगर हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो आप देख पाएंगे कि वन थाउजेंड सिक्स नाइन्टी, पिछले क्वार्टर में वन थाउजेंड सिक्स फोर्टी वन और एक साल पहले वन थाउजेंड थ्री सेवेंटी थ्री। तो आपको ओपीएम क्वार्टरली बेसिस पे अच्छे आपको इसलिए देखने को मिलेगा क्योंकि इसी के बीच में आपको एक अदर इनकम देखने को मिल जाएगा, जो कि पिछले क्वार्टर में क्वार्टर टू में ये 58 करोड़ के माइनस में किया गया था, जिनके चलते कंपनी के आपको ओपीएम क्यू वन क्यू बेस पे भी थोड़ा सा अच्छे देखने को मिलेगा। इसके बाद बहुत सारे टैक्सेस आ जाएगा। तो हम चलते हैं डायरेक्टली कंपनी के नेट प्रॉफिट के ऊपर। तो सारे चीज़ें एडजस्टमेंट होने के बाद जो कंपनी के नेट प्रॉफिट है तेरह सौ पैंतीस करोड़, पिछले क्वार्टर में बारह सौ चालीस करोड़, एक साल पहले सिर्फ थाउजेंड सेवेंटी वन करोड़। तो ईयरली भी अच्छे है, क्वार्टरली भी अच्छे है। इसी के साथ साथ अगर आप इसके अर्निंग पर शेयर को देखोगे यानी कि ईपीएस, तो two point two six, two point one two, one point eight three. So yearly भी अच्छे, क्वार्टरली भी अच्छे। इनकम की बात करें तो क्यू वन क्यू बेसिस पे डाउन है, ओपीएम भी डाउन है, बट वो अदर इनकम के चलते और ज़्यादा टैक्सेस पे करने के चलते कंपनी के जो इस बार के नंबर है वो हमें क्यू वन क्यू बेसिस पे, ईयरली बेसिस पे, दोनों बेसिस पे एटलीस्ट ओके ओके या फिर थोड़ा बहुत अच्छे नंबर इसने प्रेजेंट किया। तो देखते हैं कल के दिन इस नंबर को बाजार किस प्रकार के रिएक्शन दिखाते हैं, क्योंकि ये भी स्टॉक जब से लिस्टिंग हुआ फिर एक अच्छी तेजी, फिर एक गिरावट, फिर एक अच्छी तेजी और अभी जाके स्टॉक इसी रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। तो क्या इस नंबर को बाजार शेयर करेगा, क्या ये स्टॉक फिर से अपना जो छह सौ के इंपॉर्टेंट लेवल है क्या वो उसको ब्रेक करेगा, क्या वो उसके बाद आगे रैली दिखाएगा? नंबर इतने खास नहीं है, ऐसे नहीं कि नंबर बहुत कमाल किया है। तो देखते हैं इस नंबर को बाजार कल के दिन किस प्रकार के रिएक्शन दिखाता है। तो अगर आपके पास टॉप पे है तो लॉन्ग टाइम के लिए आप इसमें ज़रूर बने रह सकते हो, बट शॉर्ट टाइम के लिए क्या रिएक्शन आते हैं इस नंबर के प्रति, उसके लिए आप कल के दिन इसमें फोकस बना के रख सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो route Mobile.
तो route Mobile की बात करें तो इन स्टॉक भी दो सौ दो परसेंट डाउन, तो सेम जो गिरावट है दोस्तों ये नंबर आने से पहले हुआ, सिर्फ बाजार में गिरावट के चलते। गिरावट के साथ नंबर का कोई भी कनेक्शन नहीं है, क्योंकि इसकी भी जो नंबर है बाजार क्लोज होने के बाद है, यानी कि नंबर के प्रति जो भी बाजार के रिएक्शन है वो आपको कल के दिन देखने को मिलेगा। सो कैसे route Mobile के नंबर, सो डायरेक्टली इसकी भी नंबर के ऊपर जाने से पहले तो और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मतलब route Mobile ने भी दोस्तों अपने शेयर होल्डर के लिए तीन रुपये के इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, जो कि एक तरह से बोल सकते हैं एक छोटा सा पॉजिटिव पॉइंट है। बट हमारा फोकस तीन रुपये के डिविडेंड के ऊपर नहीं, नंबर के ऊपर होना चाहिए। तो चलते हैं हम कंपनी के नंबर के ऊपर। तो अगर हम नंबर की बात करें तो आप देख पाएंगे टोटल इनकम तो दोस्तों 1043 करोड़, पिछले क्वार्टर में 1080 करोड़ और एक साल पहले 993 करोड़। तो ईयरली स्लाइड से जंप है, क्वार्टरली भी स्लाइड से जंप है, कोई मैसिव ग्रोथ नहीं है कंपनी की इनकम में। उसी के साथ साथ अगर हम कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो एक्सपेंस आप देख पा रहे होंगे, एक्सपेंस इस बार के दोस्तों 927, पिछले क्वार्टर में 941, एक साल पहले 890। तो सेम उसी रेंज में कंपनी का हमें एक्सपेंस भी देखने को मिला। इनकम माइनस एक्सपेंस आ जाता है प्रॉफिट। कौन सी प्रॉफिट? ओपीएम। तो हम ओपीएम को नहीं, हम डायरेक्टली चलते कंपनी की नेट प्रॉफिट के ऊपर। तो profit before profit for the period की बात करें तो 113 करोड़ पिछले क्वार्टर में, 880 करोड़ एक साल पहले 850 करोड़। तो 85 करोड़ के दोस्तों नेट प्रॉफिट 113 करोड़ और पिछले क्वार्टर में 880 करोड़ के नेट प्रॉफिट जो कि 113 करोड़। तो इसमें दोस्तों कुछ आपको अदर इनकम देखने को मिलेगा जो कि इस क्वार्टर में ऐड किए गए, जिनके चलते कंपनी के नेट प्रॉफिट में ये नेट प्रॉफिट आपको क्यू वन क्यू बेस पे भी अच्छे देखने को मिला। बट एक्चुअल में नंबर को देखोगे तो हमेशा की तरह कंपनी ने इस बार भी एक फ्लैटिश से नंबर प्रेजेंट किया। तो अगर हम route Mobile नंबर की बात करें तो एकदम ओके ओके और एकदम फ्लैटिश नंबर इसने प्रेजेंट किया है। उसी के साथ साथ अगर आप ईपीएस को भी देखोगे तो सेम आपको देखने को मिलेगा 16.89, 14.21 और 13.22। तो ईयरली भी अच्छे, क्वार्टरली भी अच्छे, क्योंकि इस क्वार्टर में लगभग हमें 15 करोड़ के अदर इनकम एडजस्टमेंट किए गए, जिनके चलते कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छे खासा हमें उछाल देखने को मिला। बट एक्चुअल में नंबर को देखा जाए शुरुआत से कंपनी की इनकम से मतलब इनकम से लेके, तो इस बार भी route Mobile हमेशा की तरह एक बहुत ही फ्लैटिश नंबर प्रेजेंट किया है। तो अगर route Mobile की बात करें तो ये भी स्टॉक कल के दिन आपको फोकस में रहने वाला है, क्योंकि ये भी स्टॉक सो route Mobile की बात करें तो ये भी स्टॉक कल के दिन आपके फोकस में रहने वाला है, क्योंकि ये भी स्टॉक दोस्तों जब से लिस्टिंग हुआ सेम एक अच्छी तेजी और फिर जो गिरा स्टॉक दो साल से एक ही रेंज में स्टॉक है, तो मतलब कमबैक वाले नंबर तो बिल्कुल भी नहीं है। फिर भी देख लेना कि कोई कुछ मतलब छोटा मोटा भी पॉजिटिव रिएक्शन आता है या इस नंबर के चलते स्टॉक में गिरावट आता है, तो इसके लिए आप चाहो तो इसको भी आप कल के दिन अपना फोकस बना के रख सकते हो। तीनों के तीनों कंपनी अच्छे है, लॉन्ग टाइम के लिए अच्छे कर सकते हैं, बट शॉर्ट टाइम के हिसाब से देखा जाए और स्टॉक के वैल्यूएशन के हिसाब से देखा जाए तो उन्होंने अभी तक कोई इंप्रेसिव नंबर दिखा मतलब दिखाया नहीं। तो ज़्यादा कुछ उम्मीद नहीं है कि कल के दिन शायद से बाजार इसको चीयर कर सकता है। एक नॉर्मली रिएक्शन कल के दिन।